तो यार ये वीडियो उन लोगों के लिए तो बहुत अहम होगी जो ब्रायलर की फीड तो सेट करना चाहते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि ब्रायलर की जो डिमांड्स हैं, जो रिक्वायरमेंट्स हैं बॉडी की, वो क्या है। ब्रायलर को कौन सी चीज़ कितनी रेशो में चाहिए होती है, प्रोटीन कितनी रेशो में चाहिए, एनर्जी कितनी रेशो में चाहिए, फ़ैट कितनी रेशो में चाहिए। अगर इन सब चीज़ों का पता होगा तब भी एक आप हेल्दी फार्मूलेशन सेट कर सकोगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल अब सबका? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, सेफ़ होंगे, हेल्दी होंगे और अपने घरों पे होंगे। तो welcome है जी एक ब्रांड न्यू वीडियो में, पोल्ट्री की बातें Session2 में। तो यार कल या परसों शाम को मैंने अपने चैनल पे कम्युनिटी टैब पे एक पूल लगाया था, जिस पे मैंने आप लोगों से ये पूछा था कि मेरी जो नेक्स्ट वीडियो है वो मैं किस टॉपिक पे बनाऊं, Broiler Feed Formulation पे मैं वीडियो बनाऊं या मैं सोयाबीन मील की क्वालिटी कंट्रोल पे वीडियो बनाऊं। तो आप सब दोस्तों ने जो वोट है वो Broiler Feed Formulation पे किया है, लेकिन कुछ दोस्तों ने मुझसे ये भी डिमांड की है कि आप पहले सोयाबीन मील की वीडियो बनाओ। तो अगर आप मुझसे पर्सनली पूछो तो मेरा पर्सनल यही ख्याल था कि मुझे पहले सोयाबीन मील की वीडियो बनानी चाहिए कि उसकी क्वालिटी को कैसे चेक करना है, क्योंकि फीड फार्मूलेट करने से पहले ज़रूरी है कि आपको ये पता हो कि तमाम रॉ मटेरियल्स की क्वालिटी को कैसे चेक करना है। रॉ मटेरियल्स अच्छे होंगे तो फीड अच्छी बनेगी। मगर आप लोगों की वोटिंग जो है वो Broiler Feed Formulation पे है, तो आज हम Broiler Feed Formulation की बात करेंगे। यार ब्रायलर का जो फ्लॉक है वो चार फार्मूलेशंस पे पलता है, यानी ब्रायलर के पूरे फ्लॉक में चार फार्मूलेशंस लगती हैं: pre starter, starter, grower, finisher. ये चार फार्मूलेशंस हैं जो ब्रायलर अपने पूरे टेन्योर में खाता है। आज हम बात करेंगे प्री स्टार्टर और स्टार्टर पे। कुछ लोग ब्रायलर को जो पहली फीड देते हैं वो प्री स्टार्टर देते हैं, और कुछ लोग ब्रायलर को जो पहली फीड देते हैं फ्रॉम the first day वो स्टार्टर ही शुरू करते हैं। अब ये अगेन बहुत से फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि आपको पहले प्री स्टार्टर देना चाहिए बर्ड को या स्टार्टर फीड आपको पहले बर्ड को देनी चाहिए। मेरे पर्सनल ख्याल में आपको पहले प्री स्टार्टर देनी चाहिए, क्योंकि जो पहला हफ्ता होता है ये बर्ड का पावर प्ले होता है। आप पहले हफ्ते में बर्ड को जितना उठा लेंगे बर्ड पूरे फ्लॉक में स्टेबल रहेगा। मगर अलबत्ता इन दोनों राशन की ज़रूरत आपको बर्ड देख के पड़ती है। अगर आपका चूज़ा अच्छा है, चूज़े में साइजिंग ज़्यादा नहीं है, चूज़े का एवरेज वेट अच्छा है, तो आपको स्टार्टर से ही शुरू करना चाहिए। मगर अगर आप देखते हो कि आपका चूज़ा ए ग्रेड नहीं है, वेट आपके चूज़े का उस तरह नहीं है, यूनिफॉर्मिटी आपके चूज़े में उस तरह नहीं है, तो आपको पहले प्री स्टार्टर से शुरू करना चाहिए। तो आज हम प्री स्टार्टर और स्टार्टर दोनों की स्पेक्स पे बात करेंगे। इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि आपने कौन सी स्पेक्स को दे के फार्मूलेशन सेट करना होता है, यानी बर्ड की रिक्वायरमेंट क्या होती है। अगर आप फीड की एग्जैक्ट फार्मूलेशन देख रहे हो तो वो आपको मेरे ख्याल से यूट्यूब पे बहुत सी मिल जाएंगी, मगर मैं पर्सनली आपको कभी भी रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप वो फार्मूलेशंस अपनी बर्ड पे ट्राई करो।
क्योंकि यार हर bird to bird formulation vary करती है, हर flock to flock formulation vary करती है। आप किसी भी टेक्निकल बंदे से पूछोगे कि मैं अपनी खुद की फीड बनाना चाहता हूँ, मैं कौन सा फार्मूला इस्तेमाल करूँ, वो टेक्निकल बंदा, वो न्यूट्रिशनिस्ट पहले आपसे आपकी बर्ड की पूरी हिस्ट्री पूछेगा। पूछेगा कि आपके बर्ड की एज कितनी है, आपके बर्ड का एवरेज वेट कितना है, आपके चूज़े की क्वालिटी क्या है, उसकी हिस्ट्री क्या है, कोई डिजीज़, कोई बीमारी, किसी स्ट्रेस में आपका बर्ड तो नहीं है। इस तरह की बहुत से रैंडम क्वेश्चंस पूछ के वो आपकी बर्ड की कंडीशन को जज करके एक फार्मूला तैयार करके देगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को जनरल स्पेक्स बताऊंगा कि आपके बर्ड की जनरल स्पेक्स क्या हैं जिसकी बेस पे आपने फार्मूलेशन सेट करनी होती है। यानी बर्ड को कितनी प्रोटीन चाहिए, कितनी एनर्जी चाहिए, कितना फैट चाहिए, कितनी फाइबर चाहिए, उसका अमाइनो एसिड का प्रोफाइल क्या होना चाहिए, उसमें मिनरल का प्रोफाइल क्या होना चाहिए। इन सब चीज़ों को देख के ही आप फार्मूलेशन सेट करते हो। तो इस वीडियो के नीचे मैं अपने फेसबुक प्रोफाइल का लिंक दूंगा, आप उस पर आएँ, मुझे अपने बर्ड की पूरी हिस्ट्री बताएं, आपका बर्ड किस एज का है, उसका एवरेज वेट क्या है, उसकी फीडिंग बिहेवियर क्या है, किस किस हालात से बर्ड गुजरा है, ताकि मुझे आपकी बर्ड की कंडीशन का आइडिया हो। उस लिहाज से मैं आपको फीड फार्मूलेट करके दूंगा कि आपने कितना रॉ मटेरियल कितनी परसेंटेज में डालना है कि आपके बर्ड की न्यूट्रिशन की स्पेक्स पूरी हो जाएँ। तो बहरहाल इस वीडियो में मैं आप लोगों को प्री स्टार्टर और स्टार्टर फीड सेट करने की स्पेक्स बताऊंगा कि बर्ड की रिक्वायरमेंट क्या है, कि उसका जो प्री स्टार्टर और स्टार्टर राशन है, जो फीड है, वो किस चीज़ को देख के सेट की जाए। तो यार सबसे पहले बात करते हैं प्रोटीन पे। जो प्रोटीन बर्ड को चाहिए होता है डे ओल्ड चिक को, वो 22% से लेकर 24% तक होता है। अब ये डिपेंड करता है बहुत कि बर्ड की क्वालिटी कैसी है, चूज़ा जो आपके पास आया है किस ग्रेड का है, किस साइजिंग के साथ आया है। अगर अच्छा है, ज़्यादा साइजिंग नहीं है, तो आप जो फॉर्मुलेशन सेट करोगे वो 22% प्रोटीन पे सेट कर सकते हो। अगर उसमें थोड़ी साइजिंग है, बर्ड का एवरेज वेट उस तरह नहीं है, तो आप 24% प्रोटीन तक सेट करोगे। उसके बाद अगर बात की जाए बर्ड की एनर्जी पे कि मेटाबोलाइजेबल एनर्जी बर्ड की कितनी होनी चाहिए डे ओल्ड चिक की, जो आप फीड Formulation में सेट करो, तो यार वो अराउंड 2900 से लेके 2950 किलो कैलोरीज तक होनी चाहिए। उसके बाद अगर फैट का प्रोफाइल देखो तो फैट 4.2 से लेके 4.5% तक आपने बर्ड का सेट करना है डे ओल्ड चिक का। उसके बाद अगर फाइबर की बात की जाए तो फाइबर 3.5 से 3.7% की रेंज में आपने फाइबर की सेटिंग करनी है। उसके बाद अगर मिनरल्स की बात की जाए तो मिनरल जो इंपॉर्टेंट हैं, जो आपने बर्ड्स को लाजमी देने हैं अपनी फीड Formulation में, तो उसमें सबसे नंबर वन पे कैल्शियम है। कैल्शियम आपने 0.8 से लेके 1% तक देना होता है। ये भी आपने अगेन बर्ड की क्वालिटी को, बर्ड की ग्रेडिंग को देख के डिसाइड करना होता है। उसके बाद जो अवेलेबल फॉस्फोरस है वो 0.6 से लेके 0.7 तक आपने फॉर्मुलेशन में सेट करना है। उसके बाद अगर सोडियम पे बात कर लो तो यार सोडियम एक बहुत ट्रेस किस्म का मिनरल है जो कि फीड में होना बहुत ज़रूरी होता है।
उसकी रेशो बेशक थोड़ी सी है मगर उसका रोल बॉडी में बहुत ज़्यादा है। जो सोडियम है वो पॉइंट वन फाइव से लेके पॉइंट टू परसेंट तक आपने फीड में सेट करना है। उसके बाद अगर क्लोरीन की बात की जाए तो क्लोरीन जो मिनरल है वो आपने फीड में पॉइंट थ्री तक सेट करना है। ये अगेन आपने बर्ड की हेल्थ को, बर्ड के स्टेटस को देख के डिसाइड करना होता है। यार ब्रायलर की फीड Formulation करते हुए इन सब चीज़ों से जो ज़्यादा अहम चीज़ है वो होता है उसका अमाइनो एसिड कैसे बराबर करना है, आपने उसका अमाइनो एसिड का प्रोफाइल कैसे मेंटेन करना है। नंबर वन पे है लाइसिन। लाइसिन एक ऐसा अमाइनो एसिड है जो कि बर्ड को बहुत ज़रूरी चाहिए होता है। ये एक लिमिटिंग एसेंशियल अमाइनो एसिड है। बॉडी में बहुत सी रिक्वायरमेंट सिर्फ लाइसिन से पूरी होती है। लाइसिन आपने प्री स्टार्टर और स्टार्टर में 1.2 से लेके 1.3 परसेंट तक रखना है। ये डिपेंड करेगा आपके बर्ड के हेल्थ स्टेटस पे कि आपने एग्जैक्ट कितनी लाइसिन देनी है। उसके बाद सेकंड नंबर पे आता है मेथायोनिन। अब जो डाइजेस्टेबल मेथायोनिन है वो आपने अपनी फीड में 0.38 से लेके 0.4 परसेंट तक सेट करना है। उसके बाद थर्ड नंबर पे जो बर्ड को अमाइनो एसिड ज़रूरी चाहिए होता है वो थ्रियोनिन होता है। अब थ्रियोनिन जो है आपने फीड में सेट करना है 0.76 से लेके 0.78 परसेंट तक। उसके बाद जो लास्ट पे अमाइनो एसिड है जो कि बर्ड को चाहिए होता है ज़रूरी, असेंशियल अमाइनो एसिड में काउंट होता है, वो होता है मेथायोनिन प्लस सिस्टीन। उसकी रेंज जो है वो 0.78 से लेके 0.8 परसेंट तक होनी चाहिए। तो यार इन सारी स्पेक्स को देख के आप एक अच्छा प्री स्टार्टर और Starter formulation अपने ब्रायलर बर्ड को दे सकते हो। जैसा कि मैंने इस वीडियो के स्टार्टिंग में आपको पहले भी बताया है कि यार एग्जैक्ट Feed Formulation मैं आपको यहाँ पे नहीं दे सकूँगा क्योंकि वो बर्ड टू बर्ड वेरी करता है। मैं आपको ये कभी भी नहीं बता सकता और ना मैं कभी बताऊंगा कि आप एक जनरल फार्मूला हर बर्ड को दो, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। हर बर्ड की फिजिकल स्टेटस को देख के, हेल्थ स्टेटस को देख के डिसाइड किया जाता है कि हमने उसका Feed Formulation क्या सेट करना है। उसके स्टैंडर्ड्स को देख के, उसकी हेल्थ कंडीशन को देख के ये चीज़ डिसाइड की जाती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो यूज़फुल लगी होगी। तो यार ये वीडियो उन लोगों के लिए तो बहुत अहम होगी जो ब्रायलर की फीड तो सेट करना चाहते हैं लेकिन उनको ये नहीं पता कि ब्रायलर की जो डिमांड्स हैं, जो रिक्वायरमेंट्स हैं बॉडी की, वो क्या है। ब्रायलर को कौन सी चीज़ कितनी रेशो में चाहिए होती है, प्रोटीन कितनी रेशो में चाहिए, एनर्जी कितनी रेशो में चाहिए, फ़ैट कितनी रेशो में चाहिए। अगर इन सब चीज़ों का पता होगा तब भी एक आप हेल्दी Formulation सेट कर सकोगे। इसके अलावा भी अगर किसी भाई को, किसी दोस्त को अपने बर्ड के लिए स्पेसिफिक फीड सेट करवानी है तो यार इस वीडियो के नीचे मैं लिंक में अपनी फेसबुक का आईडी लाजमी दूंगा, आप मुझे वहाँ पे कांटेक्ट करो, मुझे अपने बर्ड की सारी हिस्ट्री बताओ। तो उस हिस्ट्री को देख के, आपके बर्ड की करंट बॉडी कंडीशन को देख के, उसका वेट कितना है, एज कितनी है, क्या उसको चीज़ चाहिए, उस लिहाज से मैं आपको फीड फार्मूलेट करके दूंगा जो सिर्फ और सिर्फ आपके बर्ड के लिए होगी। तो ये था आज का कंटेंट। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कमेंट शेयर सब कीजिएगा और फैला दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं फिर अगली वीडियो में अगले कंटेंट के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।